अस्सलाम वालेकुम, welcome back to the another new video. Mother vlogs में आप सभी का welcome है। आज हम बात करने वाले हैं which placenta position is for boy. Boy के टाइम जो प्लेसेंटा की क्या पोजीशन होती है, प्लेसेंटा की क्या पोजीशन होती है अगर आपने बेबी बॉय कंसीव किया है तो कौन सा प्लेसेंटा पोजीशन जो है लड़के की होती है। यही आज का क्वेश्चन है, आम भाषा में रफली कहूँ तो मैं तो लड़के के टाइम क्या प्लेसेंटा की पोजीशन होती है। क्वेश्चन उम्मीद करती हूँ अच्छे से समझा पाई होंगी मैं। तो आगे बढ़ते हैं और आंसर जानते हैं। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो एक लाइक करके, एक प्यारा सा कमेंट करके मेरे चैनल का हिस्सा ज़रूर बनना। यहाँ आपको हेल्पफुल वीडियो डेली बेसिस पे मिलती हैं। वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, मेरी इस मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है। चलिए फटाफट लाइक कर दीजिएगा। आंसर की तरफ बढ़ते हैं। तो answer is but the since an ultrasound is not hundred percent reliable and not every one opts the for early screening test. यानी हंड्रेड परसेंट अल्ट्रासाउंड के ज़रिए हम रिलायबल नहीं कर सकते, रिलेट नहीं कर सकते कि सबका सेम ही होगा। And not every one opts for early screening. Early screening में हम दावे के साथ नहीं कह सकते कि हंड्रेड परसेंट अल्ट्रासाउंड के ज़रिए पता कर सकते हैं कि ये बॉय का ही या फिर गर्ल का है, तो ज़रूरी नहीं है यहाँ पर कहा गया। You might use the position for the your ultrasound to predict what you are having. हाँ, आप प्रिडिक्ट करते हैं, अगर आप गेस कर सकते हैं तो कर लीजिएगा। You are having a, जो भी आपने क्या कंसीव किया है आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं। According to the some having an ultrasound, sorry, according to some having an anteriorplacentameansgirl, whether is a posteriorplacentameansboy. तो ज़रूरी नहीं सबके साथ एंटीरियर में ही गर्ल हो और पोस्टीरियर में ही बॉय है। मैं हर बार कहती हूँ, मेरा एक्सपीरियंस शेयर करूँ तो एंटीरियर के साथ एंटीरियर प्लेसेंटा जो था मेरे तीनों बॉयज़ के टाइम था, पोस्टीरियर प्लेसेंटा जो है मेरे गर्ल के टाइम था। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आंसर में लिखा जा रहा है एंटीरियर जो है गर्ल का है, पोस्टीरियर बॉय का है कहा जा रहा है। तो ज़रूरी नहीं है, तो आप जो भी है डिस्टर्ब ना रहें ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। हाँ, ऐसी थोड़ी होती है मदर को कि हम जानें अपने बच्चे के बारे में, उसके बारे में हम थोड़े से प्रिपेयर हों ताकि उसके लिए शॉपिंग करें, उसके लिए कुछ प्लान करें। यही इंटेंशन होता है, मुझे पता है मदर्स का। तो जो भी हो, बॉय हो गर्ल हो, हम हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो सकते कि यही है इसका प्लेसेंटा, यही होगा इसका, यही होगा। Because यहाँ पर देख रहे हैं आप, आंसर विथ प्रूफ देती हूँ मैं क्वेश्चन के साथ आंसर। तो मेरा एक्सपीरियंस जो है, मेरे तीन बेबी बॉयज़ थे, तीनों के टाइम एंटीरियर प्लेसेंटा ही था मेरा। जी हाँ, विथ प्रूफ कैसे मैं बताऊं तो मेरे चैनल पे 500 प्लस वीडियोस हो चुके हैं। तो वहाँ पर मैंने तीनों बेबी बॉयज़ के टाइम मेरा एंटीरियर प्लेसेंटा जो था वो शेयर कर रखा हुआ, आप जाकर विजिट करना, आपको विथ प्रूफ हंड्रेड परसेंट प्रूफ मिलेगा। और ईयर के साथ मैं मंथ के साथ और बर्थ सर्टिफिकेट के साथ भी मैंने शेयर कर रखा हुआ है। और मेरी गर्ल के टाइम पोस्टीरियर था तो वो भी शेयर कर रखा हुआ है। हर मंथ की स्कैनिंग के साथ विथ प्रूफ शेयर कर रखा हुआ है मैंने। फर्स्ट स्कैन हो, सेकेंड हो, थर्ड हो, फोर्थ हो, तो हर एक डिटेल मैंने अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन करके मेरे चैनल पे विज़िट है तो विज़िट करना, वहाँ पर हर एक चीज़ अवेलेबल है। आपको अच्छी जानकारी प्लस एक्सपीरियंस भी मेरा मिलेगा। तो आपके जो भी doubts and question and queries है तो कमेंट बॉक्स में लिखना। कोशिश करूँगी कि आपके हर एक डाउट, हर एक क्वेश्चन, हर एक क्वायरीज़ को अच्छे से आंसर कर पाऊँ। उम्मीद करती हूँ मेरे इस वीडियो के ज़रिए आपको थोड़ी बहुत जानकारी और नॉलेज मिली होगी। नॉलेज मिली है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर।